सुनाओ इरेडा लिमिटेड अब देखिए एक सौ चौहत्तर रुपये पचपन पैसे का प्राइस है और धीरे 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 इस पीएसयू में भी तेजी बनने लगी। इरेडा का थोड़ा सा अलग मामला है, अगर आप देखें बाकी पीएसयू के अंदर तो सबसे फीके पड़े हुए थे रेलवे स्टॉक्स जो कि चल ही नहीं रहे थे, और आज अच्छा खासा मूव अब देना स्टार्ट हो गया। इरेडा भी अब यहाँ पर तैयारी कर रहा है, अचानक से सडनली आपको मूव कहीं ना कहीं इरेडा के अंदर देखने को मिलेगा और वो ऑल टाइम हाई के ऊपर निकल सकता है। ऑलरेडी मैं आपसे कह चुका हूँ कि इलेक्शन रिजल्ट से पंद्रह दिन पहले यहाँ पर आपको तेजी देखने को मिलेगी और धीरे धीरे वो तेजी कंटिन्यू करेगी। तो वही चीज़ हो रही है, अब एक डेढ़ महीने पहले से तेजी होना स्टार्ट कर जाएगी तो फिर डिस्काउंट करने की बात आ जाती है, फिर वो चीज़ें हैं, फिर वो बदलता रहेगा। क्या तेजी में ही मार्केट चलता रहेगा एक डेढ़ महीने से? वो पॉसिबिलिटी नहीं होती है। दस पंद्रह दिन से पहले आप कहें तो एक सही लगता है, तो वही चीज़ यहाँ पर हो रही है। बट ओवर ओवरऑल अगर आप देखें तो पीएसयूज के नंबर भी आ रहे हैं और धीरे धीरे पीएसयू जो है वो अपने ऑल टाइम हाई की तरफ भी जा रहे हैं। इरेडा का भी अब यहाँ पर जो है टाइम आ चुका है। तो सबसे पहले मैं आपको बात बता दूं, इरेडा के अंदर अब सिनेरियो क्या बनने वाला है। देखिए क्या इरेडा यहाँ से डबल हो सकता है, इसके बारे में हम समझेंगे, बट यहाँ से लेकर अब बजट तक यहाँ पर तैयारी करनी होगी। और बजट से पहले 4 जून बॉस इस दिन तो गिरावट आनी है, ये आप बात समझिए। कितनी बड़ी मार्केट के अंदर फॉल आएगी ये पता नहीं, ये बिल्कुल भी नहीं पता, बट फॉल तो आएगी। फॉल बड़ी भयानक हो सकती है, पॉसिबल है। अब उसमें सिनेरियो क्या होगा, अगर यहाँ पर जो है बीजेपी आ जाती है तो आपको कहीं ना कहीं प्रॉफिट बुकिंग तो देखने को मिलेगी ही मिलेगी, बट वो प्रॉफिट बुकिंग आपको एक अपॉर्चुनिटी क्रिएट करके देगी, क्योंकि आप देखें तो वैल्यूएशन काफ़ी महंगी है। ये सिर्फ और सिर्फ इसे इरेडा को जो चलाया जाएगा वो सिर्फ और सिर्फ इवेंट बेस्ड यहाँ पर जो है आपके सामने ट्रेडिंग होती हुई दिखाई देगी। ट्रेडिंग की वजह से ये stock ऊपर जा सकता है, बट अगर आप देखें तो किसी अदरवाइज आप फंडामेंटल और उसके ऊपर जाएंगे तो बिल्कुल भी ये तेजी जो है वो बिल्कुल भी एग्री नहीं करती है। तो बजट तक यहाँ पर जो है आपके सामने सिनेरियो रहेगा, क्योंकि इरेडा रिन्यूएबल एनर्जी का एक फोकस्ड stock है और फाइनेंस जिस तरीके से करते हैं तो वो बजट तक यहाँ पर फोकस रहेगा। लेकिन उससे पहले गिरावट आनी है, प्रॉफिट बुकिंग होगी। तो अगर आपको 4 जून से पहले प्रॉफिट हो रहा हो तो बुक करके तुरंत ही वसूल करके निकल आओ, ये सबसे बड़ी बात। और देखो मेरा कहना तो यही है कि गवर्नमेंट कोई भी हो, गवर्नमेंट कोई भी आए, उसका रिन्यूएबल से पीछा नहीं छूट सकता। इस बात को ध्यान रखिएगा। रिन्यूएबल एनर्जी में आपको पैसे डालने ही पड़ेंगे, आपको नई नई पॉलिसीज लानी पड़ेंगी, राहत देनी पड़ेगी कंपनियों को। और इसीलिए आप देखेंगे कि इन कंपनियों पर भरोसा है, बट ओवर वैल्यूड ना हो जाए। बात आई डबल की, क्या यहाँ से डबल हो सकता है? बॉस हो तो सकता है, लेकिन वो आईआरसीटीसी जैसा सिनेरियो बन जाएगा इरेडा के अंदर। आईआरसीटीसी भी यहाँ पर जो है कमाती कितना है? दो हज़ार ढाई हज़ार करोड़ की सेल्स थी और मार्केट कैप हो गया था एक लाख करोड़ रुपए का, ठीक है। स्प्लिट हुआ, तीन सौ रुपये का stock सात हज़ार का हो गया, सात हज़ार से ड्रॉप होकर चार हज़ार रुपये का रह गया स्प्लिट से पहले खबर आई थी। और उसके बाद यहाँ पर स्प्लिट के बाद देखिए तो एक बड़ा पॉज, ये ही सिनेरियो बन जाएगा। डबल होने का कोई बड़ी बात नहीं है। क्या इरडा डबल नहीं हो सकता? बिल्कुल डबल हो सकता है। अगर आईआरसीटीसी डबल हो सकता है, इरडा भी डबल हो सकता है बॉस। वो तो 25 गुना अपने प्राइस टू बुक वैल्यू से है अभी भी स्टिल आईआरसीटीसी। तो इस बात को समझिए, लेकिन हायर साइड टिक नहीं पाएगा बिल्कुल भी, ये तो आप समझ लीजिए, क्योंकि उसके लिए अर्निंग चाहिए बॉस, अर्निंग नहीं बढ़ेगी। रिन्यूअल थीम है तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि सब कुछ इरडा को ही मिल जाएगा। इरडा का कंपटीशन भी तो देखिए, एक कोई मोनोपोली थोड़ी है। आईआरसीटीसी में मोनोपोली है, इरडा के अंदर मोनोपोली नहीं है। तो ये डबल होने वाली जो बात है वो हो सकती है, लेकिन टिक नहीं सकती है। और बॉस ध्यान से देखिए, जिसने भी आईपीओ से होल्ड कर रखा है या जिसने भी सौ रुपए से नीचे ले रखा है या सौ रुपए के ऊपर ले रखा है, जिसने भी डेढ़ सौ रुपए तक ले रखा है, मेरा मानना ये है अगर डबल आपको बाई चांस देखने को मिल जाए stock, तो बॉस आपके लिए इतना बढ़िया मौका है जो सालों में किसी को देखने को मिलता है किसी stock के अंदर। तो बस यही है कि अपने जो पैसे हैं, जो बने हैं, जो हार्ड मनी है आपकी, उसको बुक करो, क्योंकि ये हार्ड मनी में ही आती है। आसान नहीं है किसी stock को होल्ड करके रखना, आसान नहीं है, क्योंकि टेंशन होती है बहुत सारी चीज़ें। इंटरडे में तो क्या है, करके निकल गए भैया, ठीक है, ट्रेडिंग हो गई, बट इन्वेस्टमेंट में ना रोज का मतलब एक समझ सकते हैं आप, एक टेंशन भी क्रिएट हो जाती है। तो वो चीज़ है, तो हार्ड मनी है उसको बुक करना ज़्यादा बेहतर है। अगर ये डबल का प्राइस आपको दिख जाए, डबल कब होगा? अराउंड आप ये समझिए सत्रह, यहाँ पर तीन सौ चालीस, तीन सौ चालीस, तीन सौ पचास के अराउंड ये डबल हो जाएगा। और ये कोई बड़ा प्राइसिंग नहीं है, प्राइस आने को हुआ तो ये हो भी जाएगा तीन सौ पचास रुपये तक का, क्या ये बड़ा बात है। बीस परसेंट का सर्किट है, आराम से हो सकता है, लेकिन वो फिर जस्टिफाई नहीं कर पाएगा हायर साइड। ऐसे में तो मतलब आप ये समझिए डबल हो गया stock तो कोई बहुत बड़ी बात है। तो अभी अगर आप देखो 34 के अराउंड का यहाँ पर पी रेशियो चल रहा है, 24 का आपका इंडस्ट्री पी चल रहा है। ऑलरेडी हम थोड़े से महंगे बिकॉज हम अभी इस लाइन में मोनोपोली, हमारी जैसी दूसरी कंपनी है, बैंक्स काम कर रही हैं, बट हम सिर्फ और सिर्फ रिन्यूअल पर फोकस कर रहे हैं। उनकी अर्निंग बहुत सारी चीज़ों के साथ जुड़ती है, रिन्यूअल का ही है, तो वो एक थोड़ा सा यहाँ पर जो है ना हमें अलग कर देता है। लेकिन ऐसा मतलब नहीं है कि हमने कोई जादुई काम कर दिया। तो इस बात को भी आप समझिए, इस बात को कोई समझ नहीं रहा है। ये सिर्फ इवेंट बेस्ड यहाँ पर जो है तेजी होगी, मंदी होगी, वो सिर्फ और सिर्फ इवेंट बेस्ड है, बट उसके बाद कुछ भी खालीपन आ जाएगा एकदम, इस बात को समझो। और यहाँ पर जो है पाँच पॉइंट फोर्टी नाइन टाइम अपने प्राइस टू बुक वैल्यू से ऊपर काम कर रहा है, तो कोई बड़ी बात नहीं है। और डबल होगा तो ये टेन टाइम करेगा, लेकिन उसके बाद इतना बुरा यहाँ पर जो है आईआरसीटीसी का जो सिनेरियो हुआ वो कहीं ना कहीं इसके साथ भी घटता हुआ नजर आएगा। कहीं ना कहीं कोई ना कोई एक खबर ऐसी आई जो इसको पिघला कर रख देगी। तो मेरा मानना यही है, एक स्टॉप लॉस ले लो। और क्यों इरडा चल नहीं पा रहा था, क्योंकि अगर आप देखें ट्रेंड लाइन जो है वो ब्रीच हो गई, ट्रेंड लाइन जो है वो ब्रीच हो गई थी। अब हमें यहाँ पर जो है क्रॉस करना है और आसान नहीं है इसको क्रॉस करना, सेलिंग का सामना करना पड़ेगा। लेकिन जितना स्ट्रॉन्ग बाइंग होगी एक झटके में निकल जाएगा बॉस। तो ये बात भी है। तो कौन से लेवल इंपॉर्टेंट है जो नहीं निकाल पा रहे वही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। सीधी सी बात है, एक सौ अस्सी, एक सौ इक्यासी का लेवल है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हम उसको निकाल नहीं पा रहे हैं। पहली बात वो निकलना है। और जो हमने टॉप बनाया था, ये गैप जो पूरा होना है वो 199 पर गैप पूरा होना है। यानी कि आप ये समझिए कि 180 से दो सौ रुपये की जो रेंज है, बीस रुपये की जो रेंज है, उसको हमें क्रिटिकली क्रॉस करना है। इस क्रिटिकल रेंज को हमें क्रॉस करना है। उसके बाद ऑल टाइम हाई, और अगर ऑल टाइम हाई लग गया तो वहाँ से 10 से 20 परसेंट का अनुमत रिटर्न बनता है। और 10 से 20 परसेंट का मतलब यही है कि तीन सौ रुपये पर आ जाना, सीधी सी बात है। क्योंकि 215 का हाई है, चालीस रुपये उसमें और ऐड होंगे तो अराउंड आप यहाँ पर जो है दो सौ पचास, दो सौ साठ के अराउंड पहुँच जाएंगे। थोड़ी सी तेजी और चाहिए, वो एक झटके में यहाँ पर जो है कहीं ना कहीं इरडा के हाथ में लग सकते हैं, क्योंकि आप जानते हैं ट्रेडर का इंटरेस्ट जो है वो इरडा के अंदर कितना है, तो आसानी से ये जो है वो तीन सौ रुपये ग्रैब कर सकता है। बट उसके लिए हमें एक सौ निन्यानवे यानी कि दो सौ, एक सौ अस्सी का लेवल जो रेंज है उसको क्रॉस करना होगा, और वो कहीं ना कहीं हो भी जाएगी। जिस तरीके से पी एस यू यहाँ पर चल रहे हैं वो यहाँ पर है, लेकिन पैटर्न जो है वो इरडा का ख़राब था, बाकी पीएसयू जो है ना वो थोड़े से ओवर आए थे, बट पैटर्न अभी जो है वो ख़राब पैटर्न से निकल रहा है इरडा, और ये सक्सेसफुली निकल आएगा तो फिर कोई दिक्कत ही की बात नहीं है। तो इंपॉर्टेंट लेवल कहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक सौ पचपन रुपये का लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक सौ पचपन, एक सौ पचास रुपये का लेवल, बिकॉज आपके जो है मूविंग एवरेजेस जो है वो यहाँ से निकल रहे हैं। सो दैट यहाँ पर एक सौ पचपन रुपये पर है और जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रखेगा। तो आप जो है वो कुछ इस तरीके से स्ट्रेटजी बनाइएगा, ज़्यादा बेहतर है। तो अभी हम एक क्रिटिकल लेवल की तरफ बढ़ रहे हैं। लेट्स सी, उम्मीद तो पूरी है कि ये पीएसयू है और पीएसयू में जो रैली हो रही है वो इस तरफ भी पैसा आएगा, और पैसा आएगा तो 20 परसेंट का सर्किट है, आराम से ट्रेडर इसको जो है वो हायर साइड ले जा सकते हैं। होप तो यही है बॉस। यहाँ पर देखते हैं क्या होता है। आप बस स्टॉप लॉस की देखिए, बाकी सब छोड़ दीजिए। आपके क्वार्टरली नंबर्स तो वैसे भी अच्छे आए थे, तो क्या ही दिक्कत है, बाकियों को जो है वो करना है। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। स्ट्रेटजी होना चाहिए, ये एक इवेंट है, इवेंट स्ट्रेटजी होना ही चाहिए, होना ही चाहिए, होना ही चाहिए और होना चाहिए। तो एक बार निवेश से पहले या बेचने से पहले अपने ब्रोकर या एडवाइजर से जरूर सलाह ले लीजिएगा, अदरवाइज आपकी खुद की स्टडी खुद इंपॉर्टेंट है, आप खुद की स्टडी करके अपनी जगह बनाइए, ज़्यादा बेहतर। तो आपका कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिएगा, और आप दीजिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।